Hey everyone, welcome back to my channel. और आज की वीडियो में हम डिजाइन करने वाले हैं ये वाला poster. So let's start. First of all हम सिलेक्ट करेंगे यहाँ से अपना पेन टूल और हमारा यहाँ से सिलेक्ट होना चाहिए शेप। फिल हम कर देते हैं ऑफ एंड then हम यहाँ से ड्रॉ करेंगे। और अब हम फिर से एक न्यू लेयर लेंगे, पेन टूल सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम फिर से एक लाइन ड्रॉ करते हैं। इसके कलर को हम थोड़ा डार्क ले लेते हैं। और अब हम फिर से एक न्यू लेयर लेंगे और इसे हम रखेंगे इसके नीचे। पेन टूल सिलेक्ट करेंगे और फिर से हम ड्रॉ करते हैं। और अब हम बैकग्राउंड लेयर सिलेक्ट करते हैं, एडजस्टमेंट आइकन पे जाएंगे एंड सॉलिड कलर और यहाँ से हम ले लेते हैं डार्क। और अब हम इस वाले लेयर को सिलेक्ट करेंगे, एक न्यू लेयर लेंगे और हम यहाँ पे जाएंगे पॉलीगोनल लासो टूल और यहाँ से हम बनाते हैं एक सिलेक्शन और इसमें हम फिल करेंगे ब्राइट कलर और इसे हम फिल करते हैं alt and back space and control D। Right click करेंगे and convert to smart object और यहाँ से हम करते हैं क्लिपिंग मास्क। फिल्टर पे जाएंगे, blur and Gaussian blur. Okay, opacity कम करते हैं। जो हमारे ये कलर इसे हम थोड़ा डार्क कर देते हैं, जैसे कि हमारा ये वाला था। और अब हम फिर से एक न्यू लेयर लेते हैं और यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे ग्रेडियंट और जो हम कलर लेते हैं ये वाला, तो इसे हम पहले चेंज करते हैं और फिर हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। ब्लेंडिंग मोड चेंज करके देखते हैं। पहले हम करेंगे ओवरले, then हम फिर से इसकी कॉपी बनाते हैं और अब हम इसके ब्लेंडिंग मोड को करते हैं स्क्रीन। ओपेसिटी कम करेंगे, इसकी भी ओपेसिटी हम थोड़ा सा कम करते हैं। और अब हम इस वाले लेयर को सिलेक्ट करेंगे, एक न्यू लेयर लेंगे, राइट क्लिक करेंगे and create a clipping mask और यहाँ से भी हम सिलेक्ट करेंगे ग्रेडियंट और यहाँ पे अप्लाई करेंगे। इसके ब्लेंडिंग मोड को पहले हम करेंगे ओवरले, then हम इसे कॉपी करते हैं और अब हम इसे करते हैं स्क्रीन। इसकी ओपेसिटी कम करेंगे, एंगल चेंज करते हैं एंड ओके।
हम फिर से एक न्यू लेयर लेंगे, राइट क्लिक करेंगे and create a clipping mask. यहाँ जाएंगे और यहाँ से हम फिर से एक सिलेक्शन बनाते हैं ऐसे, और उसमें हम फिल करेंगे वाइट कलर। और जो हमारा वाइट कलर है वो हमारे फोरग्राउंड में है, तो उसे हम फिल करने के लिए करेंगे alt backspace then control D, right click करेंगे, convert to smart object, then go to filter and Gaussian blur, radius हम कम रखेंगे एंड ओके। Then हम इसके ब्लेंडिंग मोड को करेंगे हम सॉफ्ट एंड ओके। फिर से हम एक न्यू लेयर लेते हैं और यहाँ से हम बनाएंगे एक सिलेक्शन, उसमें हम फिल करते हैं ये कलर। राइट क्लिक करेंगे and convert to smart object, then go to filter and Gaussian blur, opacity कम करते हैं एंड ओके। फिर से हम एक न्यू लेयर लेंगे और हमें यहाँ पे थोड़ा सा डार्क अप्लाई करना है, तो हम ब्रश टूल सेलेक्ट करते हैं और हम ये कलर लेते हैं जो इससे ज़्यादा डार्क हो, और ओपेसिटी कम करेंगे और यहाँ पे अप्लाई करते हैं ऐसे, थोड़ा और डार्क लेते हैं एंड ओके। और अब हम इस वाले लेयर को सिलेक्ट करेंगे और इसे हम पहले करते हैं थोड़ा डार्क, और यहाँ पे भी हम एक न्यू लेयर लेंगे, राइट क्लिक करेंगे and create a clipping mask, और यहाँ से हम बनाते हैं एक सिलेक्शन और इसमें हम ये कलर फिल करते हैं, convert to smart object, then go to filter and Gaussian blur, opacity कम करेंगे। फिर से एक न्यू लेयर लेंगे और फिर से हम यहाँ पे सिलेक्शन बनाते हैं, convert to smart object and filter Gaussian blur, opacity कम करेंगे एंड ओके। और अब हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे शेडो। तो उसके लिए बहुत सारे तरीके, लेकिन जो मुझे सबसे ज़्यादा परफेक्ट लगता है वो ये है कि हम ब्लेंडिंग ऑप्शन पे जाएंगे। तो सबसे पहले हम इस लेयर को सिलेक्ट करते हैं क्योंकि ये हमारा ऊपर है, तो हम इसे सिलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करेंगे एंड ब्लेंडिंग ऑप्शन, और यहाँ से हम अप्लाई करते हैं ड्रॉप शेडो। जो हमारा डिस्टेंस है हम उसे कम करेंगे, ओपेसिटी इंक्रीज करते हैं, साइज भी इंक्रीज करेंगे, और जो हमारा एंगल है वो हमारा इस तरफ है, आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा शेडो है किस तरफ आ रहा है, तो हमें भी यहाँ पे शो कराना है। तो आप एंगल यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, मतलब जिस तरफ आपका डायरेक्शन हो आप यहाँ पे अपने हिसाब से रखें एंड ओके। अब देखिए यहाँ पे जो हमारा शेडो हमारे इस तरफ भी अप्लाई किया, तो इसके लिए हम राइट क्लिक करेंगे एंड क्रिएट लेयर्स, ओके, और हम यहाँ पे ऐड करेंगे layer mask, brush tool select करते हैं और ओपेसिटी फुल करेंगे, और यहाँ से हम एक्स्ट्रा पार्ट हम यहाँ से इरेज करते हैं And okay. या फिर आप इस लेयर को यहाँ पे क्लिपिंग मार्क्स भी कर सकते थे, जैसे कि, तो इसे हम सिलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करेंगे एंड क्रिएट क्लिपिंग मार्क्स। तो जो हमारा ये लेयर है वो यहाँ पे आ गया, मतलब बाहर वाले पार्ट पे नहीं है। तो एग्जैक्टली हमें यहाँ पे भी ऐसे करना है। तो हम इस वाले लेयर को सिलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करेंगे and blending option, drop shadow. ये देखिए जो हमारा शेडो यहाँ पे अप्लाई है और ये बिल्कुल परफेक्ट है। बस एंगल थोड़ा सा हम चेंज करेंगे एंड ओके। और इसे हम राइट क्लिक करेंगे, क्रिएट लेयर्स एंड ओके। तो अब हमारा जो शेडो है वो हमारे बस इस वाले पार्ट पे चाहिए, तो या फिर आप यहाँ से इरेज भी कर सकते हो लेयर मार्क्स ऐड करके, या फिर राइट क्लिक करिए और यहाँ से कीजिए क्रिएट अ क्लिपिंग मार्क्स। तो ये देखिए ये हमारे इस वाले लेयर पे अप्लाई हो गया, परफेक्ट। ये थोड़ा ज़्यादा शेडो है तो इसे हम थोड़ा कम करते हैं, I mean ज़्यादा हाईलाइट था। और अब हमने यहाँ पे अप्लाई करना साइड से हाईलाइट, ताकि ये हमें एक पेपर वाला इफेक्ट नजर आए। तो उसके लिए हम फिर से इसे सिलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करेंगे, ब्लेंडिंग ऑप्शन पे जाएंगे एंड बेवल एंड एम्बर्स, और यहाँ से जो हमारा हाईलाइट मोड है वो हमारा वाइट है। और अब हमने यहाँ पे एंगल चेंज करना है, क्योंकि यहाँ पे देखिए जो आपको वाइट कलर का हाईलाइट है वो आपको ऊपर नजर आ रहा है, लेकिन वो हमें इस वाले पार्ट पे चाहिए। तो हम यहाँ से एंगल चेंज करते हैं। ये देखिए जैसे मैं एंगल नीचे की तरफ कर रही हूँ, तो ये देखिए ये हमारा यहाँ पे आ गया। आप यहाँ पे इफेक्ट देख सकते हो। तो साइज हम कम करते हैं 0, और ओपेसिटी कम करेंगे, या फिर हम कलर चेंज कर लेते हैं, ओपेसिटी कम करेंगे एंड ओके। और इस वाले इफेक्ट को हम यहाँ पे कॉपी करते हैं, तो इसे हम ऑल्ट होल्ड करेंगे एंड इसे हम यहाँ से ड्रैग करते हैं। तो ये देखिए हमारे यहाँ पे भी अप्लाई हो गया, बट हमें एंगल चेंज करने की ज़रूरत है। तो यहाँ से हम एंगल चेंज करेंगे, ये देखिए एंड ओके। और अब हम फिर से इसकी कॉपी करते हैं और नीचे वाले पर अप्लाई करते हैं। और यहाँ पे भी देखिए हमें यहाँ पे भी एंगल चेंज करना है, तो यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे और जो इफेक्ट है हमें यहाँ पे भी अप्लाई करना है ऐसे एंड ओके। ओपेसिटी और कम करते हैं और अब हम इन सभी को ग्रुप करते हैं। बैकग्राउंड लेयर सेलेक्ट करेंगे, न्यू लेयर लेंगे और यहाँ से हम सेलेक्ट करते हैं ब्रश टूल और यहाँ से हम लेंगे ब्राइट कलर पहले और यहाँ पे अप्लाई करेंगे। फिर से एक न्यू लेयर लेते हैं और यहाँ से हम लेंगे और ब्राइट कलर, साइज इंक्रीज करेंगे, ब्लेंडिंग मोड हम करते हैं स्क्रीन। फिर से एक न्यू लेयर लेंगे और इस बार हम सिलेक्ट करते हैं वाइट कलर और अप्लाई करेंगे। ब्लेंडिंग मोड चेंज करेंगे, सॉरी ओपेसिटी कम करेंगे, इस साइज को कम करते हैं। Then हम यहाँ आएंगे और अपने प्रोडक्ट को हम यहाँ लेके आते हैं। राइट क्लिक करेंगे, convert to smart object, size हम कम करते हैं। और अब हम यहाँ पे सबसे पहले अप्लाई करेंगे शेडो, तो उसके लिए हम राइट क्लिक करेंगे and go to blending option, drop shadow, size हम कम करते हैं, एंगल चेंज करेंगे, ओपेसिटी कम करते हैं एंड ओके। और इसे हम जहाँ पे भी ऊपर वाले पे भी अप्लाई करेंगे और जो हमारा शेडो है वो हमारे यहाँ पे आ रहा है, तो उसके लिए हम राइट क्लिक करेंगे and create layer and okay, layer mask add करेंगे और यहाँ से हम सेलेक्ट करते हैं ब्रश टूल एंड ओके। और अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे ग्लोइंग इफेक्ट, तो उसके लिए हम इन दोनों को सिलेक्ट करते हैं, इसे करेंगे कॉपी, राइट क्लिक करते हैं, इनको हम कर देते हैं कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट, मतलब ये दोनों अब मर्ज हो गए हैं। तो अब हम फिल्टर पे जाएंगे एंड गॉसियन ब्लर, रेडियस हम रखेंगे 2 एंड ओके। ब्लेंडिंग मोड हम करेंगे स्क्रीन, लेयर मार्क्स ऐड करेंगे, ऑल्ट होल्ड करेंगे and layer mask, brush tool select करेंगे एंड अप्लाई। और अब हम राइट क्लिक करेंगे, ब्लेंडिंग ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ से हम इसे इस तरफ इंक्रीज करेंगे और जो हमारा ये टॉगल है इसे हमने यहाँ से सेपरेट करना, तो इसके लिए हम ऑल्ट होल्ड करेंगे और इसे ऐसे ड्रैग करते हैं, ये देखिए ऐसे एंड ओके। एडजस्टमेंट आइकन पे जाएंगे एंड कर्व क्लिपिंग मार्क करते हैं और इसे हम यहाँ से हाईलाइट करते हैं।
और अब हम एडजस्टमेंट आइकन पे जाएंगे और यहाँ से हम क्लिक करते हैं एक्सपोजर और यहाँ से हम इसे थोड़ा हाईलाइट करते हैं। लेयर पे आएंगे, ब्रश टू सिलेक्ट करते हैं और साइज से हम इसे करेंगे डार्क, ओपेसिटी कम करते हैं। एडजस्टमेंट आइकन पे जाएंगे एंड कर्व और यहाँ से हम कुछ सेटिंग करेंगे एंड लेयर्स एंड then हम इस ग्रुप की करेंगे एक कॉपी, राइट क्लिक करेंगे and convert to smart object और इसे हम ऊपर करते हैं, control T and flip vertical, size increase करेंगे एंड ओके। और अब हम फिल्टर पे जाएंगे and Gaussian blur, filter, blur and motion blur. New layer लेंगे, राइट क्लिक करेंगे and create a clipping mask, brush to select करते हैं और यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे। ब्लेंडिंग मोड हम करते हैं स्क्रीन सॉरी ओवरले। और अब हम इन सभी लेयर को करेंगे मर्ज, तो इसके लिए करेंगे control shift alt and E, right click करेंगे, convert to smart object, then go to filter and camera raw filter and okay. I hope आप सभी को आज का ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करना मत भूलना। Thank you so much for watching. Bye bye, take care.